अज दिल्दी की वुराडी के कमल व्या कलोनी में अम्रोट माता अल्या वाई बोलकर सिर्वाश्टी इसके स्यूद राडी स्वाइन आए इसके सयूद राडी स्वाइन और राइन आए अब मुख्यस्थिकी इकरन वाईजी मौनी रहे और समाद के तमाद पुख्रों पैनाये और बच्चे गरतंदिवत की उभीव का इस देखाना है। कई बच्चों ने गरतंदिवत की बश्चतर देखानी और आधर हो देखानी। लेकिन वहीं पर नौ साल की लच्चता पार्टी का कोई बड़ा लीडर बोल रहा हो। इस कड़ी में आये हुए सभी अब लोगों ने लच्चता पार्ट के बाकड की शालाना की बाहार शानभू की प्रश्कार की जिए। और बड़ा बड़ा इंडिया और चीफ गेर्स आधर कंट्री अधर कंट्री अधर कंट्री बीड़ा जब तक ऊच्छ को अधरी अधर इस दे हते हैं आव जगन कोंगेंट्ज को सेॎरा इंडिए। by Indian National Congress in 1930 that's why this day was chosen to bring Indian Constitution came into force. My sisters, I love my country and I am proud of its rich and very high touch. I shall always decide to be the worthy of it. I shall pay this back to my parents, classmates and all and all and treat I want to be courtesy to my country and my people and pledge my devotion, India's well-being and prosperity. इसित् कर नाद लोएद् इससिस्कॉक आपकर schne मोशी Yeah बत्र अबाद रहे तू मैं जहां रहूं जहां में याद रहे तू मैं जहां रहे तू अब तन मेरे वतन, मेरे वतन आवाद नुई तुझी मेरी मंजिल है पहचान तुझी से पहुचू में जहां भी मेरी बुनियाद रहे तू ए वतन मेरे वतन तुझ पे कोई गम की आचि आने नहीं दू वास्तव में दो साल 11 महिने और 18 दिन लगे थे 1947 में 29 अगस्त को डक्तर भीम राव मेटकर की अधिक्ष्टा में प्रारूप समीती का निर्मार किया गया था भारत का समीधान 1950 में अस्तीत्व में आया था समीधान सभा के दौरा 26 नवंबर 1949 को गहन किया गया था 26 जनवरी 1930 को बाते राश्त्रे कॉंग्रेस के द्वारा भारत को पूर्ण सराजे घोशित किया गया था यही कारण है कि 26 जनवरी को ही बारत के समीधान को लागू करने के लिए चुना गया था बाते राश्त्रे ध्वज में तीन रंग और 24 वराबर तिल्यों के साथ मध्य में एक चक्र है बाते राश्त्रे ध्वज के सभी तीन रंगों का अपना अपना अर्थ है सबसे उपर का केसरिया रंग भारत की हिम्मत और मजबूती को दिखाता है मध्य का सफेद रंग शांती को प्रदर्शित करता है और जपकी सबसे नीचे का हर रंग वृद्धी और समृद्धी को इंगित करता है द्वज के मध्य में 24 वराबर तिल्यों के साथ एक नेवी नीले रंग का चक्र है जो महाम राजा अशोग के धर्म चक्र को प्रदर्शित करता है भारत एक लोक्तांत्रिक देश है जिसके हाँ पर शासक करने के लिए कोई राजा या राणी नहीं है बलगी यहां की जंता ही यहां की शासक है यहां पर रहने वाले हगरिक नागरिक के पास बराबर का अधिकार है बिना हमारे वोट के कोई भी मुखे मंत्री या प्रदान मंत्री नहीं बन सकता है देश को सही दिशा में नेतरत्व प्रदान करने के लिए हमें अपना सबसे अच्छा प्रधान मंत्री या कोई अन्य नेता चुनने का हग है भारत का सम्विदान सम्विदान सभा के द्वारा ग्रहन करने के बाद इसको लोग प्रभू लोग तांत्रिक और संप्रभू और गंतंत्र बना था राश्च्छे राश्च्छानी में राश्च्छे त्रेंगने को 21 तोपों की सलामी दी जाती है और इसके बाद राश्च्छे बतलता दिवस्के सभी देशवासियों और अपने समाज के और पस्ते सभी लोगों को बहुत-बहुत बढ़ाई देती हूँ बाते इंदा पार्टी उत्तपूर्वी जिला खान मोचा का जिल्या मामंती उन्य के नाते सभी देशवासियों को सतरवे गंतंत्र दिवस की हार्दिक सुबकामनाई जय हिंद जय पारत मेरी और से गंतंत्र दिवस की हार्दिक सुबकामनाई देती हूँ और यह संदेश लेती हूँ कि जो हमारे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोधी का अभिहान है बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ उसे ज्यादा से ज्यादा लोग फॉलो करें ऐस गंतंत्र दिवस पर देशवाषियों को हार्दिक सुबकामनाई देती है और मैं अपने जो यहां बेल फीर ने कारेकरम रखा इस बेल साथियों को में अपनी और से हर्दिक शुकाना एंदेता हूँ देशवासियों की तरफ से उनको भी शुकामना एक wash की तरफ चेए करेकरहम हो रहे हैं क्योंकि यही नहीं पूरी दिलिन पूरे देस में इस तरह हैं देस में हारी पुलास का समय है क्योंकि आज हमार और पवित्र दिन है आज के दिन हमें इस सविधान मिला था और इस सविधान के तहती इस देश में जो कुछ भी कारे करम हो रहे हैं वो चल रहे हैं तो मैं चाहूंगा कि यह जो एक समाजिक अहिलेवाई होलकर समीती ने जो बनाया है मैं समीती के और से भी सभी देशवासियों को हारदिक धनेवाद देता हूं और कहता हूं कि इस समाज के लोग को चला रहे हैं वो भी इस देश की भागेदारी जो भागे-दारी इसमें हिश्सा लेए और इस देश में अपने स्थान को पक्का करें यही मैं समीती के जो भी करहता हूं जो भी योज़क है उनसे उमीद कमल विहार में जो गणतंत दिवस के शुब अफसर पर यहां कारिकरम आयोजित किया गया है अपनी तरफ से और समिती की तरफ से मैं सत्र में गणतंत दिवस पर सभी देशवासियों को शुब कामना है देती हूँ क्योंकि यह हमारे लिए एक हर्ष का दिन है लेकिन मैं एक संदेश भी देना चाहूँगी समाज के सभी लोगों को सभी देशवासियों को कि हमारे प्रधान मंतरी मोदी जी ने जो स्वच्छता का अभ्यान रखा हुआ है हम उसे पूरा नहीं कर पाते हम अपने घर में पूरा नहीं फेकते लेकिन हम सडक पर फटा फट कच्रा निकाल के फेक देते हैं उसे साफ करने के लिए हमारे प्रधान मंतरी जी नहीं आएंगे हमारे मिनिस्टर्स नहीं आएंगे हमारी सरकार नहीं आएगी तो मैं छोटे-छोटे बच्चों से खास तर पर अपील करूँगी अपने वादावरन को साफ रखे जहां भी जाएं कच्रे की थैली लें कच्रे को थैली में डालें तभी हम मोदी जी के सोचदा के अभियान को सफल कर पाएंगे अध्यने को आज तो मरे करोंने बढ़ारी मारा आता हूँ मैं राजय स्पाल आरस्पी बुराडी बिदानजबा अध्याच सभी से मेरा अन्रोध है कि इस गरतन दिवास पर हर बर्स इसी हर्जुलास के साथ सभी एकित्रित हों और नरिंद बोधी की जो पहला है कि सुच्छ भारत सुच्छ अभ्यान बेटी बचाओ, बेटी बढ़ाओ पर विशेश द्यान दें और सबको सिच्छित बनाए और संगर्ष करो, आगे बढ़ो यही मेरा सबको संदेश है जैन जै भारत